इस समय एक सन्यासी स्रधावनत हैं इस समय एक परिवरजक स्रधावनत हैं इस समय विकासपुरुस श्रधावनत हैं आधिपुरुष के समक्ष इस समय नए भारत के स्वपनद्रश्टा श्रधावनत हैं और समुचे राष्टर की ओर से भगवान श्रीराम श्रीराम लला विर राजमान के चरुणों में पहुचे हैं राष्ट मंगल की कामना करने के लिए प्रमुख महंत सतेंद्र दासजी महराज दीप देकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राष्ट कल्याण की कामना कर रहे हैं क्योंकि असतो मा सद्गमें, तमसो मा जयोतिर गमें, मृत्योर मा, अम्रितम गमें, यह हमारे वेदों में कहा गया है, यह हमारे मनीशियों ने कामना की है। अम्रितम गमें, यह हमारे मनीशियों ने कामना की है, यह हमारे मनीशियों ने कामना की है। अधर्म का नाश हो, इसकी कामना करती है, हमारी ही संस्कृती है, जो विश्व के कल्यान की प्रार्थना करती है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, श्री राम लला विराजमान के दरवार में दीप प्रज्वलित करके आराधना कर रहे हैं। और एक अलक भी जगाई हुनोंने, इस दीप के माध्यम से आप समझ सकते हैं, एक अलक है जो जागी है समुचे राष्ट में, राष्ट निर्मार की। एक अलक जागी है आत्मनिर भर भारत के निर्मार की, एक अलक जागी है जगद गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने की। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उसी अप्रतिम दीप का प्रभ्जलन करके अपनी संकल्प को सिद्धि के लिए उसे और द्रड़ता और विश्वास प्रधान करने के लिए राष्ट की तरप से कामना करने के लिए पूजा अर्चना करने के लिए इस समय प्रस्तुत हैं तिलक लगाकर और अंगवस्त्र देकर जननायक का अभिवादन किया है और उश्रधावनत हैं विन्यावनत हैं प्रधानमंत्री समूचे राष्ट्र की ओर से संत महात्माओं मनीशियों और समूचे नर और नारायन की संकल्पना को साकार करने में लगे समस्त व्यक्ति के सामन अयोध्या उस सनातन संस्कृति का प्रतीक है जिसने उदार हिर्दे से सभी धर्मों को और संस्कृतियों को शरण दिया आयोध्या की महिमा चारो भूवन में व्याप्त है ये भगवान श्री लक्ष्मी नारायन के साक्षात अवतार की भूमी है ये भगवान श्री राम के जन्मस्थान की भूमी है आयोध्या की महिमा और गरिमा जगत प्रसिद्ध है और आज जगद गुरु भारत की संकल्पना को अपने मन में सजोए और प्राण प्रण से अहरनिश प्रयासरत प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी भगवान श्रीराम के श्रीराम लला विराजमान के दर्बार में पहुचे हैं राष्टमंगल की काम ना करने के लिए युगों युगों की साक्षी है ये अयुद्ध्या की पावंधर्ती कहा गया है अयुद्ध्या मथुरा माया ताशी कांची अवंतिका पूरी द्वारा वती चईव सब्तैते मोक्षदाई का मोक्षदाई नगरों में सरवर्षेष्ट स्थान हासिल है अयुध्या को विस्व प्रसिद्ध है भगवान श्री राम की नगरी अयुध्या और भगवान श्री राम रामलला विराजमान की परिक्रमा कर रहे हैं प्रदक्षणा कर रहे हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी, राश्टनायक नरेंद्रमोदी, परिवराज्यक नरेंद्रमोदी, सन्यासी नरेंद्रमोदी, स्वप्नद्रष्टा नरेंद्रमोदी और भारतिय संस्कृति के समवाहक अग्रदूत के रूप में नरेंद्रमोदी, भारत भारतियता के प्र अपिस्वर्णमई लंका मेना लक्षमण रोचते जननी जन्मभूमिश्य स्वर्गादपी गरीयसी। जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है और इसके लिए समर्पित, तन्मन और प्राण है। इसी भावना को आत्मसाथ करते हुए प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी पहुचे हैं भगवान श्रीराम के श्रीराम ललाविराजमान के दरबार में आराधना की है राम्चरित मानस में गोस्वामी तुलसी दास जी ने उन्होंने कहा कि श्रीराम चंद्र कृपाल भजुमन हर प्रगल और प्रगाल करने के लिए प्रगाल मंत्री नरेंद्र मोदी पहुचे हैं श्रीराम लला विराजमान के दर्बार में और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जोकी भारत भारतियता के ध्वजवाहक हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जोकी सनातन संस्कृती के इस संक्रानतिकाल के अग्रदूत हैं प्रगान मंतुर।